Hey everyone, welcome to AnurajFamilykitchen. गर्मियाँ बिना आम के तो पूरी नहीं होती हैं, तो आज हम जानेंगे बिना कोई केमिकल के 2 दिन में घर पर कच्चे आम को आप मार्केट के जैसा पकाकर बिल्कुल कैसे तैयार करेंगे। बिल्कुल मार्केट की तरह आपको पके हुए आम मीठे बिल्कुल 2 दिन में हो जाएँगे आपके तैयार, बिना किसी केमिकल के। बहुत ही आसान सिंपल तरीका है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ले लिया करीब 2.5 दर्जन के करीब ये आम है और इनको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। उसके बाद अब यहाँ पर जिस भी क्वालिटी का आप आम लेना चाहते हो वो आप ले, ले सकते हैं अपने अनुसार। उसके बाद हमें ले लेना है ये इस तरीके का एक बॉक्स, आपको कहीं पर भी आसानी से मिल जाएगा। इतना बड़ा लीजिए जिसमें बहुत आम ये आसानी से आ जाए पूरे। उसके बाद अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ले लेना है हमें एक इस तरीके की जो बोरी आती है ना वो ले लेनी है और उसके बाद फोल्ड करके हम इसको नीचे डाल देंगे। यहाँ पर आप 2-3 चीज़ें यूज कर सकते हैं जो कुछ आपके घर पर हो, जैसे कि वो पैरे वाली भूसी जो आम के पेटी होती है उसमें आती है, वो अगर आपको मिल जाती है तो वो रख लीजिए, या फिर बहुत सारा आपके पास न्यूज़पेपर है वो रख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने इसको इस तरीके से चारों ओर से कवर कर लिया है। अब हम इस तरीके से बिछाते हुए बढ़िया से यहाँ पर साइड से भर नहीं देंगे, एक लाइन से बढ़िया से सारे आम हम यहाँ पर बिछाते हुए रखते जाएँगे। बहुत ही आसान सा सिंपल तरीका है, कुछ भी नहीं करना है। और देखिए कि आप ये करके कि 2 दिन में आपके ये सारे आम बिल्कुल बढ़िया से घर पर पककर तैयार हो जाएँगे। मार्केट में आम जो मिलते हैं पता नहीं किस दवाई से पकाए जाते हैं और काफ़ी महंगे भी मिलते हैं। तो इस तरीके के जो कच्चे आम होते हैं वो सस्ते भी मिलते हैं और घर पर आप आसानी से इन्हें पकाकर तैयार कर सकते हैं बिना किसी दवाई के। तो यहाँ पर मैं सारे फटाफट से आम रख लेती हूँ। उसके बाद अभी हमें क्या करना है ताकि ये बहुत ही जल्दी आसानी से एकदम पूरी तरीके से मार्केट के जैसे बढ़िया से बनकर पककर तैयार हों। तो उसके लिए यहाँ पर देखिए मैंने सारे आम यहाँ पर बढ़िया से रख लिए हैं। आप इनको अच्छे से सजा कर रख लीजिए और चारों तरफ से जो मैंने बोरी लगाई है उससे ये चारों तरफ से बढ़िया से पैक हो जाएंगे और ये जो बोरी है ना उसमें गर्मी देगी, क्योंकि जितना ज़्यादा अंदर ये इसका टेम्परेचर गर्म रहेगा उतनी जल्दी ये आम पकेंगे। तो अब हमें डाल देना है इसमें जो एक चीज़ ऐसी डालनी है जिसकी वजह से आम आपके बहुत ही बढ़िया और जल्दी पककर तैयार होंगे। तो अब जो हमारा ये ख़ास चीज़ है वो हम डालेंगे अब इसमें प्याज। तो प्याज हम अब इसमें डाल देंगे इस तरीके से, छोटी बड़ी जो भी हो घर पर आपके यहाँ पर 10-12 प्याज हम चारों तरफ डाल देंगे। प्याज में होता है सल्फाइड, जो कि इसको पकाने में अच्छी तरीके से बढ़िया इसको हेल्प करेगा। तो आप इसमें कुछ इस तरीके से प्याज डाल दीजिए और इसके प्याज डालने के बाद कुछ नहीं करना है, आराम से इसको ऊपर से पैक कर दीजिए। जैसे मैंने कहा वो पैरी आपके पास है तो वो डाल दीजिए अच्छे से बिछा के, या फिर बहुत सारा फिर से न्यूज़पेपर ले लीजिए और उसको अच्छे से कवर कर दीजिए और इस तरीके से चारों ओर से कवर करिए बढ़िया से दबा के, ताकि इसमें बिल्कुल भी हवा ना जाए। और पेपर लगाकर अच्छा उस बोरी को भी अच्छे से दबा दीजिए। उसके बाद पेपर ऊपर से लगाकर अच्छे से एकदम दबा दबा के इस तरीके से पैक कर दीजिए, ताकि इसके अंदर बहुत ही बढ़िया सी गर्मी बने। अब हम ऊपर से इसके चारों ओर से इसको बॉक्स को अच्छे से बंद कर देंगे और दो से तीन दिनों के लिए हम इसे गर्म जगह पर अच्छे से पैक करके, मैं देखिए चारों तरफ से पैक करके मैं ऊपर से टेप लगा देती हूँ ताकि बिल्कुल भी खुले ना। और इसको एक ऐसी जगह पर रखेंगे जहाँ पर इसको थोड़ा सा गर्मी मिले। और दो दिन बाद हम इसको चेक करेंगे कि हमारे आम ये कैसे पककर तैयार हुए हैं। अब दो दिन के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो दो दिन बाद अब हम इसे खोल लेते हैं। दो दिन बीत गए हैं, अब हम इसे खोलेंगे कि हमारे आम पके हैं या फिर नहीं पके हैं। तो अब इस तरीके से आप ये तरीका ट्राई करके देखिए, बहुत ही आसानी से आपके आम घर पर पककर तैयार हो जाएंगे। तो अब हम अपना न्यूज़पेपर हटा के देखते हैं कि आम पके हैं या फिर नहीं पके हैं। और इसे मैं दो ही दिन बाद खोल रही हूँ। ये देखिए आम का कलर कितना ज़्यादा चेंज हो गया है और ये आम लगभग पक गए हैं। और यहाँ पर मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगी। देखिए कलर में भी कितना फ़र्क हो गया है और ये आम पक भी गए हैं, लेकिन मैंने इसे दो ही दिन में खोला है क्योंकि ताकि ये सारे आम इकट्ठे ना पक जाएं इसके लिए। नहीं तो आप इसे चार दिन बाद खोलिए तो ये आम इकट्ठे पक जाएंगे। तो यहाँ पर इकट्ठे ना पकने पाए क्योंकि इतना सारा इकट्ठा यूज नहीं हो पाएगा। तो अब हम इसको खोल देंगे तो बाकी जो थोड़ा बहुत बचा है सारे आम में, कुछ आम तो लगभग पूरे पक गए हैं, कुछ आम में थोड़ा बहुत बच गए हैं, तो वो धीरे धीरे करके जैसे जैसे यूज होता रहेगा वो पकते चले जाएंगे, वो ऐसे ही रखे रहेंगे। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर दो दिन बाद इसे खोल दिया है। यहाँ पर देखिए प्रेस करके मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए कितना सारा दब जा रहा है, यानी ये आम बिल्कुल पक गया है। इसमें से आधे से ज़्यादा आम लगभग पूरा पक गया है। कलर पे बिल्कुल आप मत जाइए क्योंकि ये मार्केट के घर में पकाए हुए नेचुरल आम है, तो कलर इनका इसी तरीके से जैसे कि दशहरी होता है, दिखता तो ऊपर से हरा है लेकिन अंदर से बिल्कुल पका हुआ होता है। तो यहाँ पर अब देखिए मैं आपको एक आम कट करके दिखाती हूँ कि अंदर आप देखिए ऊपर उतना पीला आपको नहीं दिखेगा, लेकिन अंदर से बिल्कुल बढ़िया से पीले कलर का अच्छे से पक गया है। यहाँ पर ये देखिए कितने अच्छे तरीके से अंदर से पक गया है।
तो मैं इसे पूरा कट कर लेती हूँ और बिल्कुल ये मार्केट के जैसा ही पका है, टेस्ट भी उसका ही वैसा रहेगा। टेस्ट जो है वो आपके, आपने कौन से आम लिए हैं इस पर ये डिपेंड करता है, क्योंकि बहुत ही अलग अलग क्वालिटी के आम आते हैं। कुछ एकदम मीठे वाले होते हैं, कुछ थोड़ा सा खटमीठे होते हैं। तो जिस तरीके से आपने जिस क्वालिटी के लिए उसी तरीके से इनका टेस्ट हुआ, क्योंकि मार्केट में भी जिस तरीके के आम मिलते हैं अलग अलग क्वालिटी के, वैसे ही उनका टेस्ट होता है। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा आम दो ही दिन में घर पर पककर तैयार होगा बिना किसी दवाई के। तो ये बहुत ही आसान तरीका है, तो इसे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में बताइएगा आपको ये तरीका कैसा लगा। तो देखिए मैंने पूरा आम कट कर लिया और ये कितना बढ़िया लग ही नहीं रहा कि घर पर पकाया हुआ, बिल्कुल मार्केट के जैसा आपको ये दिख रहा है और खाने में भी उतना मीठा है। तो बस देखिए दो ही दिन में आप चाहते, अगर इकट्ठा पकाना चाहते हैं तो इसे तीन से चार दिनों के लिए वैसे ही छोड़ दीजिए, नहीं तो आप इसे दो दिन बाद खोलेंगे और एक दो दिन में ये बाकी के बचे हुए सारे आम धीरे धीरे कर पक जाएंगे। मिलते हैं किसी और ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.